हेलो फ्रेंड, मैं रेखा Meher Garden से आपका स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ दोस्तों, आज मैं आपको अपने इस ये जो मैंने लीफ लाई हूँ, ये देख रहे हो आप दोस्तों, ये ड्रम स्टिक्स मोरिंगा कहते हैं। इस सहजन की लीव्स हैं जो कि हमारे लिए और हमारे प्लांट के लिए बहुत उपयोगी हैं दोस्तों। इसका, इसकी लीव्स को आप पहचान लीजिए, अगर आपको इसकी लीव्स मिलती हैं तो ये बहुत ही हमारे प्लांट के लिए तो है ही हैं दोस्तों। आपको इस, इनके बेनिफिट भी पता होंगे दोस्तों। ये मोरिंगा की लीव्स हैं, इसको सहजन भी बोलते हैं, ड्रम स्टिक का प्लांट होता है दोस्तों ये। तो इसमें इतने सारे बेनिफिट होते हैं, ये हमारे हेल्थ के लिए तो रामबाण है दोस्तों। कहते हैं कि इसमें दूध से भी सत्रह गुना ज़्यादा कैल्शियम होता है और पालक से भी से पच्चीस गुना आयरन होता है दोस्तों। इसमें कैरेट जो विटामिन होती है उसमें उससे चार गुना विटामिन की मात्रा हमारे मोरिंगा के प्लांट लीव्स में होती हैं। पपाया और जो बनाना के केले में पोटेशियम होता है उससे तीन गुना ज़्यादा पोटेशियम की मात्रा हमारे इस लीव्स में होती है दोस्तों। इसमें प्रोटीन का प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में होती है, जो कि इसका जूस पीने से बहुत हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत उपयोगी होता है। तो आज हम इसका एक ऐसा fertilizer बनाएंगे जो हमारे प्लांटों के लिए भी बहुत उपयोगी होता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको इसका fertilizer बनाना बताती हूँ दोस्तों। दोस्तों आपको इसकी लीव्स को एक एक करके इसकी लीव्स को अलग करना है, जिस तरह मैं कर रही हूँ। इसके आपको स्टिक नहीं लेनी है, इसकी आपको सिर्फ लीफ लेनी है। और इसकी लीफ को हमें एक एक करके पहले आपको अपने जो लीव्स हैं इन सब पत्तियों को अच्छे से धोना है, धो के और धोने के बाद ही आप इसका इस्तेमाल करना दोस्तों। ये देखिए मैंने एक एक करके अपनी सारी पत्तियों को ले लिया है। और दोस्तों इसको आपको पीसना है, आपको अपने जार में डाल के पीसना है दोस्तों। हमारे प्लांट की ग्रोथ अगर रुकी हुई है तो हमारा प्लांट की अगर हम ये fertilizer यूज करेंगे तो हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी और उनका रूट सिस्टम बहुत अच्छा होगा। और, और हमारे प्लांट में फ्लावर अगर कम आ रहे हैं तो ये जो fertilizer मैं बना रही हूँ ये बहुत ही उपयोगी होता है। तो दोस्तों आपको इसमें पानी डाल के इसको पीस लेना, बहुत आसानी से दोस्तों ये पिस जाता है। ये देखिए इस तरह से पीसने के बाद ये इस तरह से दोस्तों हो गया है। तो आपको इसको पीस लेना है और पीसने के बाद आपको इसको छानना है। तो आप चाहो तो छन्नी से छान सकते हो दोस्तों, और नहीं तो आपको इस तरह से एक कपड़ा रखना है और ये इस कपड़े से छान लेना है। तो ये छानने के बाद इसका जो जूस होगा वो हमारे प्लांटों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। तो ये बहुत आसानी से दोस्तों छन जाता है। अगर छन्नी से छानेंगे तो भी छनेगा और आप कपड़े से छान लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से छन जाता है। तो आपको इस तरह से इसका जूस बनाना है। दोस्तों ये ये मोरिंगा है ना, तो इसकी लीव्स को ड्राई करके भी हम लोग अब दूध में मिलाते हैं ना बच्चों के, तो हमारे बच्चों को जो जो कमज़ोरी है वो भी चली जाती है। मैंने सुना है कि केरल सरकार ने इस, इसको बाल विकास में भी इसको दिया हुआ है कि आप इस पाउडर को बच्चों को ज़रूर पिलाएं, तो ये हेल्थ के लिए बहुत और अगर हम लोग भी इसका जूस मॉर्निंग में इसका जूस पीते हैं तो हमारे मोटापे को भी कंट्रोल करता है ये जूस। तो इसका, इसके बारे में तो मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी तो मैं इसको प्लांट में यूज़ करना बता रही हूँ दोस्तों। तो ये देखिए, एक लीटर अगर आपकी स्प्रे बोतल एक लीटर की है तो आपको पंद्रह एम एल मिलाना है, और आपकी मेरी दो लीटर की है तो मैंने इसमें पच्चीस एम एल की अबव मैंने इसको मिलाया है। आपको देखो इतना ही मिलाना है दोस्तों, और इसके, इसको कम ज़्यादा भी हो सकता है, तो इसको कभी भी नुकसान नहीं होता है। और थोड़ा सा हमको इसमें आप हैंड वॉश मिला लीजिए। हैंड वॉश मिलाने से आपकी पत्तियां भी बहुत साफ़ और कीड़े मकोड़े जो भी होते हैं वो भी आसानी से दोस्तों निकल जाते हैं। तो ये जो आप fertilizer यूज करेंगे, आप इसको चाहो तो आप इसको डायरेक्ट मिट्टी, मिट्टी में भी डाल सकते हैं और आप इसका स्प्रे भी कर सकते हैं। स्प्रे करने से हमारे पत्तियां भी साफ़ होती हैं और उनको जितने भी विटामिन, मिनरल्स, पोटेशियम, कार्बोहाइड्रेट और आयरन, कैल्शियम और सब कुछ इसमें मिल जाता है दोस्तों। तो आपकी पत्तियां भी बहुत ही हेल्थी रहेंगी और आपके प्लांट की जो रुकी हुई ग्रोथ है ना, उसको भी ये हमारा ये fertilizer बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो दोस्तों अगर आपको ये लीव्स कहीं मिल जाए तो आप इसको ट्राई ज़रूर करना, ये आपके प्लांट के लिए बहुत ही हेल्थी होती हैं। और आप इसको, इसके जो लीव्स हैं इसको आप मल्चिंग के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी मल्चिंग से आपके प्लांटों को बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलता है। आप जितने भी आप मेरे सारे प्लांट हैं मैं सब में स्प्रे कर दूंगी। तो दोस्तों आपको ये मेरी छोटी सी जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना ध्यान ज़रूर रखना और गार्डनिंग में मस्त रहना दोस्तों। Bye bye.